नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द Indian Economist में। तो आज हम चर्चा करने जा रहे हैं, अभी एक रिकॉर्ड कंस्ट्रक्शन की गई है ministry of road transport and highways की ओर से। सो नेशनल हाईवे का निर्माण किया गया है एक ही हफ़्ते में पाँच किलोमीटर लंबा नेशनल हाईवे बनाया गया है। तो इसको एक रिकॉर्ड कंस्ट्रक्शन कहा गया है। तो इसकी जो स्टार्टिंग हुई थी, ये हुई थी 8 जनवरी को। पिछले हफ़्ते इसकी कंस्ट्रक्शन शुरू हुई थी और एक हफ़्ते में ही पाँच kilometre का जो नेशनल हाईवे का उसका निर्माण जो था करके दिखाया गया। तो थोड़ा सा फैक्ट्स जानते हैं इनके बारे में। तो मिनिस्ट्री ने यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किए हैं आठ हज़ार एक सौ उनसठ किलोमीटर के जो नेशनल हाईवेज हैं फ्रॉम अप्रैल 2020 टू 15 जनवरी 2021। तो इसमें जो स्पीड रखी गई, जो एवरेज स्पीड निकाली गई कि एक दिन के अंदर अंदर मैक्सिमम कितना जो हाईवे का निर्माण किया गया तो वो था 28.16 kilometre. तो इसी पीरियड के दौरान जो लास्ट फ़िज़िकल ईयर अभी गुजरा है तो उस समय 7573 kilometre roads जो थी वो बनाई गई थी और उस समय जो एवरेज स्पीड थी वो थी 26.11 kilometre per day. तो अभी देखिए, अगर पिछले फ़िज़िकल ईयर से हम इसका कंपैरिजन करें तो थोड़ा सा अभी ज़्यादा है। और इसके अलावा जो मिनिस्ट्री है, वो ये भी आशा लगाकर चल रही है कि आने वाले समय में 31 मार्च तक, जब तक ये वाला फ़िज़िकल ईयर ओवर हो जाएगा 31 मार्च तक, हम हमारा जो टारगेट है 11000 kilometre तक की हमने रोड्स बिछानी है, वो हम कर लेंगे। इसके अलावा मिनिस्ट्री ने और भी बहुत सारे यहाँ पर नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट्स जो हैं, उनको अवार्ड किया हुआ है कि उनको ऊपर कंस्ट्रक्शन करनी है। जैसे यहाँ पर 7597 kilometre का अभी जो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रही है। सो अप्रैल 2020 से 15 जनवरी 2021 तक इतनी जो है कंस्ट्रक्शन हो चुकी है। इसके अलावा अगर 2019-20 के फ़िज़िकल ईयर की बात करें तो उस समय चौंतीस किलोमीटर के यहाँ पर नेशनल प्रोजेक्ट, जो नेशनल हाईवे के प्रोजेक्ट अवार्ड हुए थे, ओके। तो अभी अगर इस फ़िज़िकल ईयर की बात करें तो जो ये अवार्ड होते हैं, मतलब कि मिलना, कॉन्ट्रैक्ट मिलना इस साल में अभी डबल हो गए हैं। सो कभी चौंतीस सौ चौहत्तर kilometre थे, अभी ये seventy five hundred ninety seven kilometre के आसपास जो है ये अवार्ड हुए हैं कि इतना आपने निर्माण करना है एक साल में नेशनल हाईवेज का। तो अगर टोटल बात करें तो प्रोजेक्ट्स जो हैं यहाँ पर अगर 2019-20 की बात करें तो 8948 kilometre के रोड्स यहाँ पर अवार्ड हुए थे कि इतने बनाने हैं हमने 19-20 में। और इसमें से अभी अगर बात करें तो दस किलोमीटर के रोड्स जो है ऑलरेडी जो है कंस्ट्रक्ट कर चुके हैं। देखिए हर साल में अलग अलग जो है फेस के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर अवार्ड होती है कि अभी इतनी सड़कें निर्माण करनी है, अभी इतनी सड़कों का निर्माण करना है। उसमें कुछ रीज़न रहते हैं, जैसे यहाँ पर अगर फंडिंग की बात करें तो फाइनेंस भी यहाँ पर चाहिए, पैसा भी चाहिए सरकार के पास, अगर पैसा होगा तभी कंस्ट्रक्शन जो है आगे चलती रहेगी। तो एक टारगेट रखती है सरकार कि मैंने इस साल इतना, इतनी जो किलोमीटर की लेंथ है मैं अवार्ड करूँगा कि इतनी बनाएँगे हम, और उसमें से कई बार होता है कि कुछ ज़्यादा बन जाती है और कई बार ऐसा भी होता है उतना टारगेट नहीं अचीव हो पाता। जैसे अभी फंडिंग की शॉर्टेज अगर, अगर यहाँ पर रहती है तो इसमें और डिले हो जाता है, तो ये जो टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होती है वो भी बढ़ जाती है कई बार जब डिले हो जाता है प्रोजेक्ट्स में। तो तो आगे बात हम करने जा रहे हैं भारतमाला परियोजना के बारे में, इंपॉर्टेंट है। तो एक अम्ब्रेला प्रोग्राम है, मतलब इसके तहत और भी बहुत सारे प्रोग्राम जो है चल रहे होंगे। जब भी हम अम्ब्रेला वर्ड यूज़ करते हैं इसका मतलब होता है जो ये जो भारतमाला परियोजना है इसके तहत और बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं, तो एक मेन हब बन गया, इसको हम बोलते हैं अम्ब्रेला। तो हाईवे सेक्टर में एक अम्ब्रेला प्रोग्राम चला रहा है भारतमाला परियोजना के तहत, ministry of road transport and highways की ओर से ये चल रहा है। तो ये चाहता है कि हमारे जो पैसेंजर्स की मूवमेंट है थ्रू आउट द कंट्री वो आसान हो और टाइमली मैनर पे हो, एफिशिएंसी हो यहाँ पर। और यहाँ चाहे पैसेंजर्स हो, चाहे कोई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर चल रहा है, चाहे किसी सामान को एक जगह से दूसरी जगह हमने पहुंचाना है, तो उसके लिए जो है ईज हो, आसानी से लोग जो है पहुँच सके। तो आसानी तभी होगी जब जैसे हाईवे जाम हो जाता है तो ये सब चीज़ें ना हो। तो इसलिए यहाँ पर देखो अगर कोई शहर आ जाता है तो वहाँ से बाईपास निकाल दिए जाते हैं, ता जो कि जो है किसी भी तरह की रुकावट के बगैर जो है ट्रांसपोर्टेशन जो है वो चलती रहे स्मूथली। तो इसी तरह से इसी पैमाने के ऊपर और कंस्ट्रक्शन चल रही है। अभी बहुत सारे नेशनल हाईवेज कॉरिडोर्स की ज़रूरत है भारत को, तो इसी के लिए अभी देखो बहुत सारे इकोनॉमिक कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं, इंटर कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं, फीडर रूट्स बनाए जा रहे हैं, नेशनल कॉरिडोर एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट ये यहाँ पर बनाई गई है कि जो कॉरिडोर की एफिशिएंसी है इसको इंप्रूव किया जाए। इसके अलावा जो बॉर्डर के रोड्स होते हैं जहाँ इंटरनेशनल देश कनेक्ट होता है किसी दूसरे देश के साथ, वहाँ पर भी फोकस किया जा रहा है कि अच्छे रोड्स बनाए जाएँ। जैसे अगर हम चाहते हैं कि नेपाल के साथ अच्छी कनेक्टिविटी हो, भूटान के साथ अच्छी कनेक्टिविटी हो, म्यांमार के साथ अच्छी कनेक्टिविटी हो, बांग्लादेश के साथ अच्छी कनेक्टिविटी हो, तो वहाँ पर भी रोड्स के ऊपर फोकस किया जा रहा है। इसके अलावा जो हमारे पोर्ट्स हैं, बंदरगाहें हैं, वहाँ पर भी जितनी भी तरह की सड़कें हैं आसपास उनको भी हम इंटरकनेक्ट करके चल रहे हैं कि पोर्ट्स के साथ जो है जो मेन लाइन की सड़कें हैं उनको जोड़ा जाए। ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे यहाँ पर बनाने की बात करें तो इन सबके लिए पैसा चाहिए काफ़ी। तो ये सभी की सभी स्कीम जो है ये हमारी ministry of road transport and highways यही मैनेज करके चल रही है थ्रू आउट द कंट्री. तो अभी जान लेते हैं इनकी हाईलाइट्स के बारे में कि भारतमाला परियोजना की हाईलाइट्स क्या हैं। सबसे पहली तो बात यही है कि एफिशिएंसी जो है, जो एग्जिस्टिंग कॉरिडोर्स हैं उनको और एफिशिएंट बनाना है कि अगर कोई समय, अगर समय सीमा बाँध ली जाती किसी की तरफ़ से कि मैंने इतने समय में यहाँ से वहाँ तक पहुँचना है या अपना सामान वहाँ तक पहुँचाना है तो वो पहुँचा पाए, इसमें डिले ना हो। तो इसलिए यहाँ पर और मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क्स बनाई जाएँगी कि अगर कोई सामान कहीं पर पहुँचता है, जैसे कंटेनर्स पहुँचते हैं तो लॉजिस्टिक पार्क्स उनको एज ए उनको हब बनाया जाएगा कि वहाँ पर आप सामान रख सकते हो, ठीक है? एक हब बन जाएगा, वहाँ से फिर आप अपना सामान उठा के जहाँ पर भी उसको इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करना आप कर सकते हो। तो अभी लास्ट टाइम असम में भी ऐसे लॉजिस्टिक पार्क्स का जो है उद्घाटन किया गया। तो यहाँ पर जो चोक पॉइंट जो यहाँ पर जाम लगने के कारण होते हैं, उनको एलिमिनेट करने की बात की जाएगी। इसके अलावा जो है कनेक्टिविटी जो नॉर्थ ईस्ट के हमारे स्टेट्स हैं, जो हमारी सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं, वहाँ पर अभी भी कनेक्टिविटी की बहुत सारी बाधाएँ हैं। अभी वहाँ पर भी बहुत बड़े पैमाने पर जो है रोड कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है। जो हमारे इनलैंड वाटरवेज हैं, जैसे हमारा अगर बात करें नेशनल वाटरवे वन है, नेशनल वाटरवे टू है, ये जो नेशनल वाटरवे टू है ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर ये बनाया गया है और वाटरवे वन जो है ये गंगा नदी के ऊपर है। तो अगर वाटरवे टू की बात करें तो वहाँ पर उसको भी हम जो है आपस में कनेक्ट कर सकते हैं, ओके, रोड्स के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो आगे बात कर रहे हैं कि टेक्नोलॉजी का यूज़ करना है, साइंटिफिक प्लानिंग करनी है, प्रोजेक्ट प्रिपरेशन करनी है, एसेट मॉनिटरिंग करनी है, जो यहाँ पर एसेट बनाया जाएगा, जो ब्रिजेस बनाए जाएँगे, सड़कें बनाई जाएँगी, इनको मॉनिटर करके भी चलना है कि ख़राब ना हो, किसी तरीका की, किसी तरीके का भी यहाँ पर दुर्घटना ना हो पाए आने वाले समय में। इसके अलावा जो प्रोजेक्ट डिलीवरी है, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं कि 2022 तक फेज़ वन का जो है काम कंप्लीट हो जाएगा, ये यहाँ पर जो है आस लगाई जा रही है और नॉर्थ ईस्ट की जो कनेक्टिविटी है वो और इम्प्रूव होगी। और अभी बात करते हैं स्कीम के फीचर्स के बारे में। सबसे पहली बात है कि हमने क्वालिटी रोड्स बनानी है। ऐसा नहीं कि ऐसी सड़कें बना दी जाए, बाद में दो साल बाद ख़राब हो जाएँ, फिर बाद वहाँ पर जो है टेंडर निकले कि उस सड़क को दोबारा बनाओ, और जो है पैसेंजर जो है वो यहाँ पर जो है तकलीफ़ें जो है उसको झेलता रहे और उनकी बदौलत जो है एक्सीडेंट्स होते रहें, तो ये चीज़ नहीं होगी। क्वालिटी ऑफ रोड्स यहाँ पर बनाने की बात की जा रही है कि वेल मेंटेन्ड रोड्स होंगी आने वाले समय में इस प्रोजेक्ट के तहत। और इसके अलावा जो टोटल रोड कंस्ट्रक्शन है, ओके, तो यहाँ पर इस स्कीम का एक ड्राफ्ट है जिसके तहत कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट और जो मिनिस्ट्री है वो आने वाले समय में नई सड़कें बनाएगी, नई सड़कों को पहले कंप्लीट करेगी फिर आगे चलेगी। ओके, तो यहाँ पर चौंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर की सड़कें की यहाँ पर और इनकी सड़कों ऐड करने की बात की जा रही है। इंटीग्रेटेड स्कीम है जैसे भारत वाला, इसके नाम से यहाँ पर बात चल रहा है कि रोड डेवलपमेंट के ऊपर यहाँ पर काम किया जाएगा। इसके अलावा और भी बहुत छोटी छोटी स्कीम्स होंगी जो इसके अंतर्गत काम करेंगी और जब ये सभी स्कीम्स कंप्लीट होंगी, ओके, तभी जो है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि हमने कुछ काम करके दिखाया है और हमारा भारतमाला जो परियोजना है ये कंप्लीट हो पाया है। इसके अलावा टेन्योर की बात कर रहे हैं कि जो फर्स्ट फेज है ये यहाँ पर कहा जा रहा है कि 2022 तक ये एंड हो जाएगा। और अभी बात कर रहे हैं आगे की जो सेगमेंटेशन इन the phases, सो इसमें ये बात कही जा रही है कि काम ज़्यादा होने की वजह से अब इसको सात फेसेस में डिवाइड किया जाएगा। तो अभी के लिए अभी सिर्फ़ फ़र्स्ट फ़ेज़ ही अंडर कंस्ट्रक्शन है। जब ये कंप्लीट होगा, फिर जो आगे के फेसेस जो है स्टार्ट होंगे। तो बिल्कुल वैसे जैसे इलेक्शंस होते हैं, जहाँ पर आबादी ज़्यादा होती है, उनको फेसेस में बांट दिया जाता है, ताकि जो कि अच्छे से काम हो पाए, अच्छे से इलेक्शंस भी कंडक्ट हो पाए। इसके अलावा जो है कंस्ट्रक्शन ऑन डेली बेसिस यहाँ पर बात कर रहे हैं कि कि फ़र्स्ट फ़ेज़ को टाइमली अब फिनिश कर लें, इसलिए यहाँ पर डेली बेसिस के ऊपर काम किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि एटलीस्ट 18 किलोमीटर का रास्ता हमने बनाना है पर डे। हर एक दिन 18 किलोमीटर जो है ये कंस्ट्रक्ट करना ही करना है। तो यहाँ पर एफर्ट्स हैं, काफ़ी हैं, जिसको यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है इसको और रेज करो 30 किलोमीटर पर डे के हिसाब से। यहाँ पर इस टारगेट तक भी हमने अचीव करना है। और आगे बात कर रहे हैं कि अलग अलग कैटेगरी से रोड कंस्ट्रक्शन की। तो यहाँ पर भी जो है बेटर कनेक्टिविटी की बात कर रहे हैं कि अच्छे तरह से यहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन जो है की जाएगी आने वाले समय में। और multi source of funding sorry तो फंडिंग कहने का मतलब कि पैसा नहीं होगा, नहीं बन पाएँगे। तो इसलिए कई बार डिले हो जाता है प्रोग्राम कि पैसे की फंडिंग कम हो जाती है, सरकार की तरफ़ से पैसा नहीं आता, जहाँ फिर जो भी इन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मॉडल तैयार किया होता है, उसके तहत प्राइवेट पार्टनरशिप कई बार डिले हो जाती है, इन्वेस्टमेंट डिले हो जाती है। तो एक सोर्स अगर लेकर चलेंगे कि सरकार ही सिर्फ़ इन्वेस्ट करे तो ये मुमकिन नहीं होगा कि इनको टाइमली ख़त्म कर लेंगे हम। तो इसलिए प्रोजेक्ट डिले हो जाते हैं। बहुत सारे ऐसे कॉरिडोर्स हैं जो रेलवेज के लिए भी यहाँ पर जो है सरकार की तरफ़ से काफ़ी समय से लागू कर दिए गए हैं, लेकिन वो डिले हो जाते हैं फंडिंग की कमी की वजह से। तो यहाँ पर गवर्नमेंट जो है यहाँ पर और सोर्सेज के ऊपर भी डिपेंड करेगी, ता जो कि जितना यहाँ पर मनी सप्लाई चाहिए वो यहाँ पर प्रोवाइड की जाए कि ता जो कि जो हमारे हाईवेज की कंस्ट्रक्शन का काम है वो जल्दी से ख़त्म हो पाए। तो इसलिए सरकार कई बार लोन भी लेती है बाहर के बैंकों से, प्राइवेट प्लेयर्स को भी बोलती है कि आप ही यहाँ पर इन्वेस्ट करें। ओके, जैसे ये टोल रोड्स निकल कर आती हैं, टोल लगता है, ठीक है, तो ये भी एक सरकार का एक यहाँ पर जो प्राइवेट कंपनीज़ होती हैं जो पैसा लगा देती हैं बाद में वही टोल वसूलती हैं आने वाले सालों में। इसके अलावा बजट एलोकेशन की बात करें कि जो अभी चौबीस हज़ार चौबीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर की यहाँ पर सड़कों के लिए यहाँ पर जो फेस वन के तहत बनेगी, तो इसमें बात की जा रही है कि जो बैलेंस वर्क था एनएचडीपी का, तो यहाँ पर दस हज़ार किलोमीटर की सड़कें अभी बैलेंस हैं। So NHDP national highway development programme के तहत तो अभी टोटल हो गया चौंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर की सड़कें जो है ये बनानी है। तो इसका जो कॉस्ट है वो एस्टिमेट है कि पाँच लाख पैंतीस हज़ार करोड़ का इसका कॉस्ट आएगा। तो काफ़ी बड़ा कॉस्ट है। तो आने वाले पाँच सालों के समय समय काल के लिए इसका यहाँ पर टारगेट रखा गया था कि पाँच साल से, पाँच साल के समय में इसको कंप्लीट करना है। 2017 से ये शुरू हुआ था 2022 तक इसकी एंडिंग कही जा रही है।
और आखिर में हम बात करेंगे भारतमाला प्रोजेक्ट कैटेगरी। ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होने चाहिए। अलग अलग तरह के कॉरिडोर्स होंगे, क्या काम होता है अलग अलग कॉरिडोर्स का। सबसे पहले बात कर रहे हैं इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो यहाँ पर जो रोड कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है, उसमें कहा गया है कि 9000 किलोमीटर की जो सड़कें बनाई जाएँगी, वो इकोनॉमिक कॉरिडोर होंगी। ओके तो यहाँ पर ये सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पर खर्चा देखेगी इसका। सो इकोनॉमिक कॉरिडोर जैसे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे बन रहा है, ठीक है तो इस तरह से और भी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहे हैं, जिससे कि भारत की इकोनॉमी को फ़ायदा हो, ट्रांसपोर्टेशन में ईज हो और अच्छे से सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुँच पाए, ताकि जो कि अच्छे से और टाइमली मैनर में जो है इकोनॉमी ग्रो करे। आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं फीडर रूट और इंटर कॉरिडोर। तो इनकी जो कुल लंबाई होगी वो होगी 6000 किलोमीटर के आसपास। तो मतलब जो यहाँ पर मेन रोड को जो कनेक्ट करेंगे वो वाले रूट, उनकी बात यहाँ पर कर रहे हैं। और साथ ही साथ जो नेशनल कॉरिडोर एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट है, इसके तहत 5000 किलोमीटर की जो सड़कें हैं उनको कंस्ट्रक्ट किया जाएगा स्कीम के तहत, जो कि यहाँ पर जो national corridor improve efficiency improvement की कैटेगरी उसमें आएँगी। इससे यहाँ पर कोशिश की जाएगी कि बेटर कनेक्शन रोड्स का हो, एक रोड्स का दूसरी रोड के साथ अच्छे अच्छे से जो है इंटरकनेक्ट इंटरकनेक्टिविटी हो सके। इसके अलावा बात कर रहे हैं बॉर्डर रोड इंटरनेशनल कनेक्टिविटी, इसके बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ कि अलग अलग जो हमारी बॉर्डर कंट्रीज हैं उनके साथ हम जोड़ेंगे, अपने आप को कनेक्टिविटी जोड़ेंगे सड़कों के तहत। तो ये 2000 किलोमीटर की सड़कें इसके तहत होंगी। इसके अलावा जो पोर्ट कनेक्टिविटी जहाँ पर कोस्टल रोड जो होंगी, तो इनकी भी जो लंबाई होगी 2000 किलोमीटर के आसपास, जो ये भी सड़कें इनकी लंबाई होगी जो कि एक मेन रोड को जो है पोर्ट के साथ जोड़ेगी। ओके, जो कोस्टल रोड है उसको पोर्ट्स के साथ कनेक्टिविटी उसकी करेगी। इसके अलावा जो ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे बनाए जाएँगे, ओके, सो एक्सप्रेस वे, तो यहाँ पर भी मेन स्ट्रेस दिया जा रहा है कि जो ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे हैं उनको उनकी अच्छी हमने मैनेजमेंट करनी है, ताकि जो कि जो ट्रैफिक है और जो फ्लाइट मैनेजमेंट है उसको अच्छे से हम मैनेज कर पाएँ। तो ये ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे अभी भी भारत सरकार यहाँ पर कोशिश कर रही है कि एक्सप्रेस वे बनाए ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन अभी भी अगर हम कंपेयर करें चाइना, यूएस और इंडिया, और इन तीनों में से सबसे पहले नंबर पर पे है चाइना, दूसरे नंबर पर है यूएस और तीसरे नंबर पर हम कह सकते हैं भारत है कि अभी भारत तीसरे नंबर पर भी नहीं है, भारत की यहाँ पर रैंकिंग काफ़ी नीचे है एक्सप्रेस वे के मामले में। तो अभी भारत चाहता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्रेस वे बनाऊँ ताकि जो कि जल्दी से जल्दी जो लोग हैं एक जगह से दूसरी जगह पहुंचे। जैसे आप देखो यहाँ पर दिल्ली से आगरा का एक एक्सप्रेस वे बना हुआ है, तो वो काफ़ी यहाँ पर सहूलत प्रोवाइड करता है लोगों को। तो उसमें काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ होती हैं और आप जितनी स्पीड तय लिमिट होती है उस हिसाब से आपको चलाना होता है, उससे कम आप नहीं चला चला सकते उस एक्सप्रेस वे के ऊपर। तो ये एक फ़ायदा होता है कि आप समय रहते आप पहुँच जाते हो जहाँ पर आपने पहुँचना होता है। इसके अलावा जो एनएचडीपी का बैलेंस वर्क है उसके तहत भी दस हज़ार किलोमीटर की सड़कें बनानी है। तो यही था पूरा का पूरा आर्टिकल। I hope आपको आर्टिकल अच्छा लगा है, तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।